चांद राद मुबारक आप सबको सबसे पहले आज मैंने अपने प्लांट्स को वाश किया क्योंकि प्लांट्स को ना वाटर करनी के साथ साथ वाश करना भी ज़रूरी है नहीं तो उनके लीप्स बहुत जातक गंदे हो जाते हैं और नहीं ये सारे इंडोर प्लांट्स है मेरा सबसे फेवरेट है ये सिंगोनियम इसका ना ग्रोथ काफी अच्छे से हुआ है और इस अ वेरी हार्डी इंडोर प्लांट और एम डीली सॉरी अगर बैग्राउंड में कुछ भी नौइज आ रहा है तो क्योंकि इद के लिए ना हमारे महुले में फंक्शन चल रहा है हर साल ही ऐसा होता है इनिवेज उसके बाद तयार होके मैं आफिस गई और अपना न्यूस बुलेटिन शूट करने के बाद में घर वापस आके घर की थोड़ी से साफसफाई कर लिया इफ्तार और दिनर करने के बाद आज मैं बनाने जा रही हूँ शीर खोर्मा जो की ईद के लिए एकदम स्पेशल है जनरली ईद के सुबह ही हम बनाते हैं लेकिन आज मैंने सोजा कि टाइम है तो मैं बना ही लेती हूँ पर कल सुबह भी बहुत सारा काम है ना काफी कुछ प्लान किया है कल बनाने के लिए लेट सी कितना हो पाता है खैर शीर खोर्मा बनाने के बाद मैं एडिट करने बैठ गई और अभी मैं जा रही हूँ महंदी लगाने मेरे हाथों में भी और मेरी दीदी के हाथों में भी